Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो बीआरओ में MSW mason के जो है एडमिट कार्ड रिलीज़ हो चुके हैं। तो बीआरओ में एमएसडब्ल्यू, ठीक है, तो किस तरीके से सिलेबस रहने वाला है, किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है, काफ़ी कम समय आपके पास बचा है, अप्रॉक्स एक महीने के अंदर आपको प्रिपरेशन करनी होगी। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से सिलेबस रहेगा, किस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाएंगे, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी, एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे वो किस तरीके से रहने वाले हैं, जीके के क्वेश्चन किस तरीके से रहने वाले हैं। तो कंप्लीट वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। और दूसरी चीज़, आप सभी लोगों के लिए जो जितने भी Notes रहेंगे, जो टॉपिक वाइज Notes रहेंगे, उसके लिए एक Telegram Link क्रिएट किया गया है, तो उसको ज़रूर से आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। दूसरी चीज़, ये जो वैकेंसी रहने वाली है ये ऑल इंडिया वैकेंसी रहेगी, तो इसमें काफ़ी कैंडिडेट झारखंड के होंगे, यूपी के, बिहार के, हरियाणा के, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, तो अलग-अलग देश के कोने से रहेंगे। तो देखिए, जितने भी कैंडिडेट्स, सपोज कोई यूपी का कैंडिडेट्स है, तो दो कैंडिडेट्स या तीन कैंडिडेट्स अगर वहाँ के होते हैं तो वो लोग अगर मिल जाएंगे तो उनका साथ हो जाएगा, वो जो ट्रेन में है आना जाना उनका जो सफ़र है वो साथ हो जाएगा, तो इससे काफ़ी उनको मदद मिलेगी। तो सभी लोग जो ये Telegram Link है उसमें जुड़ जाइए। अगर आप नज़दीक के हैं, सपोज़ आप हरियाणा के हैं, तो आप लोग वहाँ जुड़ के एक दूसरे को मतलब जुड़ सकते हैं और वहाँ से आप लोग अपना जो है एग्ज़ाम देने आ सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि एक साथ आप लोगों का हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट्स कह रहे हैं कि सर हम अकेले, हम इतनी दूर कैसे आएँ, क्योंकि जो एग्ज़ाम रहेगा आपका पुणे में रहने वाला है, ठीक है। तो पुणे में आपकी व्यवस्था किस तरीके से रहेगी, रहने की व्यवस्था क्या रहेगी, कहाँ पे आप लोग रुकेंगे, किस तरीके से क्या प्रोसेस रहेगी, एग्ज़ाम कब से होगा, तो उसकी पूरी जानकारी आपको हम टेलीग्राम में दे देंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोग ज़रूर जुड़ जाइए, उसमें आपको एग्ज़ाम मटीरियल, Notes, पीडीएफ, जितनी भी चीज़ें हैं सब मिल जाएंगी, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं एडमिट कार्ड, उसके बाद सिलेबस की बात करेंगे। और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को आप लोग ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये जानकारी आपको कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है। तो सात तारीख को आपका जो है एग्ज़ाम रहने वाला है, सात नवंबर को। और दूसरी चीज़, काफ़ी कैंडिडेट्स कह रहे हैं सर हमारे जो admit card हैं वो नहीं आए हैं, ठीक है, नहीं आ रहे हैं या नहीं आ पाएंगे, क्योंकि बहुत लोगों के कैंडिडेट्स, कैंडिडेट के जो admit card हैं वो नहीं आएंगे। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, जिनके कैंडिडेट जित-, जिनके भी admit card नहीं आ पा रहे हैं, अगर उनका नाम है, अगर इस लिस्ट में उनका नाम है, तो वो लोग अपना आधार कार्ड या कोई भी उनके पास ऑफिशियल जो, अ, आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी रहती है उसको दिखा के एग्ज़ाम देने आ सकते हैं, ठीक है। तो जनरल कैंडिडेट्स में देखते हैं कितने कैंडिडेट्स का जो है इसमें सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, तो, तो देखिए टोटल जो admit card रिलीज़ हुए हैं वो आठ सौ तैंतीस admit card आपके रिलीज़ हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग समझ जाइए। और जितने भी अदर एग्जाम है, अभी एसकेटी का भी एग्जाम रहने वाला है, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे, एसकेटी और जितने भी अदर एग्जाम है। नर्सिंग असिस्टेंट के अगर आप कैंडिडेट हैं तो उसके लिए अलग से ग्रुप बनाए हैं फार्मा वेदा करके, उस पर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो टोटल आपके आठ सौ तैंतीस कैंडिडेट्स का चयन इसमें हुआ है। और देखिए इसमें साफ-साफ कहा गया है, अगर आपको not receive admit card नहीं मिलता है तो आप लोग अपना ऑफिशियल जो आइडेंटिटी प्रूफ है उसको ला सकते हैं, या आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी आप लोग ला सकते हैं। एग्ज़ाम आपका आठ नहीं सात नवंबर को रहने वाला है और आठ बजे आपको जो है गेट में पहुंच जाना है, G R E F centre B N gate, ठीक है। इसमें तीन चार गेट हैं तो बी एन गेट याद रखना, बी एन गेट में पहुंच जाना। तो आपको टेम्पू कहाँ से मिलेगा, ऑटो कहाँ से मिलेगी, बस जो आपका रेलवे स्टेशन है वहाँ से कितनी दूर है, उसकी पूरी जानकारी आपको मैं टेलीग्राम में दे दूंगा। तो चलिए सीधे बात कर लेते हैं कि सिलेबस किस तरीके का रहने वाला है, कितनी सीटें जनरल की हैं, ओबीसी की हैं, एससी की हैं और एसटी की हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये इसमें टोटल जो सीटें हैं वो four nine four fifty nine सीटें इसमें रही थी, जिसमें कि आप लोग देख सकते हैं जनरल की, ठीक है। तो जनरल की अलग अलग क्राइटेरिया है, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और इसको आप अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। तो काफ़ी लोगों के पास ये होगा, तो आपने देखा होगा कि किस तरीके से कहाँ कहाँ पोस्टें इसमें खाली हैं। दूसरी चीज़, क्या काम रहेगा, सबसे बड़ी बात है कि काम क्या रहने वाला है, ठीक है। तो इसमें जो मैसून की पोस्ट रहेगी, तो मैसून जो होता है, जो मैसून का मेन काम रहता है, जो ब्रिजेज होते हैं उनको बनाना होता है, जो पुल होते हैं उनको बनाना, जैसे कहीं रोड में मलबा आ जाता है या जो पहाड़ों में कुछ ऐसी दिक्कत हो जाती है जिससे कि रोड ट्रैफिक जाम हो जाता है, तो उसको क्लियर करने के लिए मैसून का काम रहता है। और ड्राइवर का आप लोगों को पता है, ड्राइवर इंजीनियर का जो है ड्राइविंग से रिलेटेड होगा, ड्राफ्टमैन का ड्राफ्टमैन, तो ये चीज़ें तो बेसिक हैं। और स्टोर कीपर का जो है जितना भी जो सामान है इधर उधर ले जाना या वो वो चीज़ें करना है, ठीक है। तो इसकी डिटेल वीडियो मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में ले आऊँगा, तो चैनल में आप लोग बने रहिए। और सीधे बात कर लेते हैं किस तरीके से क्या प्रोसेस रहने वाली है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टोटल सीटें आपकी फोर फिफ्टी नाइन रहेंगी, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं सिलेबस किस तरीके से रहने वाला है। तो अब बात कर लेते हैं सिलेबस किस तरीके का रहने वाला है, ठीक है। तो आपका जो सिलेबस है वो हर एक जो आपका ट्रेड रहेगा सबका अलग अलग सिलेबस रहेगा। तो एक एक करके हर एक ट्रेड की बात करते हैं। सबसे पहले ड्राफ्टमैन की बात करेंगे तो इसमें आपका जो पासिंग क्वालिफाई है, ठीक है, तो 10 मिनट में आपको एक मील दौड़ना होगा, ठीक है। एक मील कितना होता है, 1.6 किलोमीटर, ठीक है, 1600 मीटर जो है आपको दौड़ना होगा, ठीक है। तो ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ आपको दौड़ के 10 मिनट में कंप्लीट करना है, ठीक है, कोई भी आराम से कर लेगा। ट्रेड टेस्ट इसमें नहीं होगा, आपका सीधे रिटर्न एग्जाम रहने वाला है जो कि 100 मार्क्स का रहेगा, ठीक है। 100 मार्क्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें कि क्या क्या पूछा जाएगा वो हम देख लेते हैं। तो question in on simple maths, ठीक है, तो मैथ्स से रिलेटेड जो है टेंथ क्लास की मैथ्स आएगी। क्वेश्चन इन मेंशन, ठीक है, तो ये क्वेश्चंस रहेंगे। सिविल इंजीनियरिंग ड्राइंग, ठीक है, तो ड्राइंग आएगी, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड आएगा और जनरल नॉलेज, ठीक है। तो इसकी पूरी पीडीएफ आपको मैं टॉपिक वाइज बता दूंगा कि किस तरीके से जो है आपको Notes बनाने हैं, किस तरीके से आपको एमसीक्यू तैयार करने हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं और काफ़ी सिंपल क्वेश्चंस इसमें बनते हैं। जनरल नॉलेज तो अगर आप रोज़ अखबार पढ़ते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। तो जनरल नॉलेज की मैं पूरी जानकारी आपको दे दूंगा, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं सुपरवाइज़र स्टोर। सुपरवाइज़र स्टोर में भी आपको एक मील दौड़ना होगा, ट्रेड टेस्ट नहीं होगा। और इसमें देखिए अकाउंट ऑफ स्टोर इन्वेंट्री का आएगा, स्टोरेज आएगा, प्रिकॉशन आएगा, स्टॉक वेरिफिकेशन आएगा, मेंटेन स्टॉक, ठीक है, तो मतलब जितना भी स्टॉक से रिलेटेड रहता है वो आएगा। क्वेश्चन इन आर्किमिडीज, अर्थमेटिक्स और जनरल नॉलेज, ठीक है, तो ये चीज़ें इसमें इसका जो है सिलेबस रहेगा। अभी मैं आपको सिर्फ बेसिक बता रहा हूँ, इसके बाद हम कंप्लीट लेक्चर इसके लिए लाएंगे आपके लिए। और इसके बाद है रेडियो मैकेनिक, इसमें भी आपके लिए दौड़ रहेगी, ट्रेड टेस्ट नहीं रहेगा। और इसमें क्वेश्चन जो आपके आएंगे वो क्वेश्चंस इलेक्ट्रॉनिक सर्किट से रिलेटेड आएंगे, ऑपरेशन एंड मेंटेन वायर, ठीक है, वायर इक्विपमेंट्स किस तरीके से काम करते हैं, स्विच बोर्ड कैसे आप लोग बनाएंगे, चार्जिंग कैसे करते हैं, बैटरी को कैसे चार्जिंग करते हैं, प्रिंसिपल रेडियो मैकेनिज्म आएगा, नॉलेज ऑफ मोर्स कोड, ठीक है, मोर्स कोड एक होता है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, जनरल नॉलेज, ये सभी चीज़ें आपके 100 नंबर के क्वेश्चन में आएंगी। अब देखिए लेबोरेटरी असिस्टेंट, इसमें आपका जो है ट्रेड टेस्ट रहेगा। ट्रेड टेस्ट मतलब ये होगा जो आपका डिपार्टमेंट है लेबोरेटरी से ही पूछे जाएंगे कि कौन-कौन से इक्विपमेंट्स को क्या कहते हैं, पिपिट क्या होता है, फ्लास्क क्या होता है, बीकर क्या होता है, इससे रिलेटेड मतलब पूछे जाएंगे, तो उसका भी मैं आपको बता दूंगा। और sample collect, transport and preservation, किस तरीके से आपको कोई सैंपल को प्रिजर्वेशन कहीं पहुंचाना है तो किस तरीके से, लैब टेस्टिंग किस तरीके से, तो ये आपका 25 नंबर का ये रहेगा, ठीक है, 25 नंबर का आपका ट्रेड टेस्ट रहेगा और 100 नंबर का आपका जो है पूरा एग्जाम रहेगा। तो इसमें क्या क्या पूछा जाएगा, question on microscope and micro organism, मतलब माइक्रोस्कोप किस तरीके से आप लोगों को उसमें ट्रेड, ये तो ट्रे, ट्रे, ट्रेड टेस्ट में भी ये पूछा जाएगा आपसे, ठीक है, माइक्रोस्कोप क्या होता है। दूसरी चीज़ classification of disease, root, effect and source, ठीक है, ये चीज़ें आएगी। Identification of bacteria, spreading of infection, destruction of bacteria, ठीक है, तो ये सभी चीज़ें इसमें पूछी जाएंगी, किस तरीके से आपको जो है testing blood for of various disease. इसकी पीडीएफ मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम में आप लोग ज़रूर से ज्वाइन हो जाइए, ठीक है, 100 नंबर का ये चीज़ें आएंगी। और दूसरी चीज़ जो आपका ट्रेड टेस्ट होगा, पहले जब आप रिटन एग्ज़ाम निकाल देंगे उसके बाद ही जो है आपका ट्रेड टेस्ट रहेगा, ठीक है, ये चीज़ें होगी। इसके बाद देखिए MSW mason, देखिए मैसून में काफ़ी ज़्यादा पोस्टें हैं, तो मैसून को आप अच्छे से देखिए, इसमें दौड़ रहेगी। दूसरी चीज़ इसमें आपको 30 नंबर का ट्रेड टेस्ट रहेगा। ट्रेड टेस्ट मतलब ब्रिक कैसे, मतलब जो है ईंटें किस तरीके से बनती हैं, स्टोन के बारे में जो चिनाई होती है, ठीक है, मजदूर लोग जो चिनाई करते हैं, जो मिस्त्री लोग चिनाई करते हैं, किस तरीके से चिनाई करते हैं। यूज़ ऑफ वाइब्रेटर, वाइब्रेटर देखिए अगर आपने कहीं लेंटर पड़ते हुए देखा होगा तो वाइब्रेटर से वो लोग क्या करते हैं, एयर निकालते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ें इसमें रहती हैं। और ये सभी चीज़ें इसके बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी दे दूंगा। अब देखिए क्वेश्चन जो बनेंगे आपके, जितने भी सिविल के कैंडिडेट्स होंगे उनको पता होगा क्वेश्चन ऑन कंस्ट्रक्शन के बारे में, मिक्सिंग किस तरीके से रहेगी, जो आपका सीमेंट है उसमें कितना कंकड़ कितना पत्थर मिलता है, मतलब ये सभी क्वेश्चंस इसमें रहते हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूफ, Pointing, different types of cement, mortar, घोल कैसे बनाते हैं, प्लास्टर क्या होता है, यूज़ ऑफ स्टरिंग, ठीक है, तो ये सभी चीज़ें रहेंगी। और जनरल नॉलेज तो सभी में आएगी, ठीक है, तो जनरल नॉलेज की तो आप मतलब सभी लोग तैयारी भी कर लीजिए। ये हो गया। अब इसके बाद क्या बात करेंगे हम, ड्राइवर इंजन स्टैटिक, तो इसमें आपको दौड़ तो सभी में रहेगी। दूसरी चीज़ इसमें आपको 25 नंबर का ही ट्रेड टेस्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ट्रेड टेस्ट आपका 25 नंबर का होगा, जिसमें कि आपको इंजन के बारे में, अब इंजन में जो इंजन ऑयल होता है उसका ग्रेड क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन टूल, इक्विपमेंट्स, लुब्रिकेशंस, इंजन के पार्ट्स के बारे में किस तरीके से क्या क्या साफ्ट होती है, क्या वो होती है, तो ये चीज़ें रहेंगी इसमें आपका। Operation of static engine, generator क्या होता है, दूसरी चीज़ चेकिंग फॉल्ट, इंजन में कोई फॉल्ट आता है तो किस तरीके से आप लोग उसको चेक कर पाएंगे, use of fuel, oil, lubricants, static engine. दूसरी चीज़ जनरल नॉलेज जो है सभी में जो है आएंगी। सेकंड जो है आपका स्टोर कीपर टेक्नीशियन, तो इसमें आपको क्या है दस मतलब दस मिनट की दौड़ रहेगी और ट्रेड टेस्ट आपका नहीं होगा, ठीक है, तो इसमें आपका ट्रेड टेस्ट नहीं होगा। क्वेश्चन जो आपके बनेंगे अकाउंटिंग इन स्टोर रिसेप्शंस, ठीक है, तो ये चाहिए। Prescription of storage, storage and prescription of storage, ठीक है, तो ये चीज़ें होंगी। स्टॉक, पैकेजिंग, मटीरियल, तो ये आपका डीएसबीएम, आपने अगर फार्मेसी करी होगी तो डीएसबीएम एक सब्जेक्ट होता है, तो उसी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन ये बन रहे हैं, ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई और 100 नंबर का ये रहेगा, ठीक है। तो इसकी भी मैं आपके लिए अच्छे से पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो कंप्लीट हमने बात कर ली। अब बात कर लेते हैं क्या क्या इसमें इंस्ट्रक्शन दिए हैं। फिजिकल की अलग से आपके लिए वीडियो बनेगी, क्योंकि काफ़ी जो है इसमें बारीकी से फिजिकल किया जाता है। अगर आपको कोई परेशानी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लोग पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, सीधे हम लोग टेलीग्राम में जुड़ेंगे, वहाँ आपको प्रोवाइड हो जाएंगे Notes और आगे की प्रोसेस हम आपको रेगुलर जो है इसमें लेक्चर देंगे और जीके की अलग से इसमें क्लासेस लगेंगी, ठीक है। तो टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।